जय श्री महाकाल, जय माता रानी की। आप सभी का माता रानी कल्याण करे और सभी को सुखी रखे। आज के इस वीडियो में आपको एक dakini sadhna का मंत्र बताएंगे जो हमारे पेड ग्रुप में पहले दे रखा है और इसको आज यूट्यूब पर बताएंगे आपको इस वीडियो में। आप इस मंत्र की साधना करना चाहते हैं, अगर हमारी निगरानी में करना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं या फिर यहाँ की वीडियो और विधि देख के भी आप फ्री में कर सकते हैं। तो इससे पहले आपसे निवेदन है कि आप जो भी हमारे चैनल से गुजर रहे हैं, जो भी वीडियो देख रहे हैं, आप सभी से निवेदन है कि एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने में आपके कोई पैसे नहीं जाएंगे, बिल्कुल फ्री है। तो आपको सब्सक्राइब करना है और पूरा वीडियो देखना है ताकि आपको ये पूरा समझ में आ जाए कि किस तरीके से dakini sadhna करनी है। ये एक रात्रिकालीन की साधना है। इस साधना को करने के लिए आपको एक अलग एकांत जगह की खोज करनी पड़ेगी जहाँ पे घर के लोग हैं या कोई दूसरे लोग हो, उनका आना जाना बिल्कुल वर्जित हो। एकांत कोई भी खंडर है, नदी है, जंगल है, शमशान है, ऐसी जगहों में आप कर सकते हैं। अपने हिसाब से जहाँ पे भी आपको अच्छा लगे तो आप ऐसी जगह का पता कर लीजिएगा। आपके स्वयं के अगर कोई खेत वगैरह हैं तो वहाँ पे भी जाके कर सकते हैं। मतलब पूरी तरीके से सेफ होना चाहिए, जहाँ पे लोगों का आना जाना वर्जित हो कि किसी भी प्रकार का डिस्टर्ब ना हो सके। तो ऐसी जगह की आपको पहले तो पता करना है। उसके बाद में उनकी जो भी सामग्री है वो इसमें क्या है, थोड़ा बहुत तामसिक प्रयोग भी आपको करना पड़ेगा और थोड़ा बहुत आप सात्विक प्रयोग भी साथ में कीजिएगा। जैसे इसके लिए आप dakini sadhna करते हैं तो इसके लिए आप शराब भी काम में ले सकते हैं और मांस वगैरह भी काम में ले सकते हैं या मुर्गा वगैरह भी काम में ले सकते हैं इनके भोग के लिए। अगर सात्विक तौर पर भी ये करना चाहते हैं तो जैसे आप मालपुए हैं, कोई वैसी मिष्टान, कोई ऐसी मिष्टान वगैरह भी आप काम में ले सकते हैं। इसके अलावा इसमें क्या है, दीपक वगैरह आप जलाएं तो तेल का दीपक जलाएं, ठीक है। कोई भी तेल का आप दीपक जला लीजिएगा, अगर घी नहीं है तो भी चलेगा। अगर दीपक नहीं जलाए तो आप एकांत में बैठ के थोड़ा बहुत आप पाँच दस मिनट जितना आपसे अच्छा साधना के लिए पूजा पाठ होता है वो आप एक बार पूजा पाठ कर लीजिएगा। इनके अलावा इनकी कोई श्रृंगार की सामग्री होती है उस पर आपको थोड़ा ध्यान देना है कि इनके श्रृंगार की सामग्री होती है वो आपको भेंट स्वरूप इनको पेश कर दीजिएगा, उससे ज़्यादा ये शक्तियाँ आकर्षित हो जाएगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो श्रृंगार की सामग्री आप सौ दो सौ रुपये में कहीं से भी ले आ सकते हैं, कहीं से भी कॉस्मेटिक की दुकान पर स्त्री श्रृंगार के लिए जैसे छोटी मोटी दो चार आइटमें आप ले आइएगा।
उसमें चूड़ी, बिंदी ये सब होना चाहिए, तो ये काफ़ी प्रभावशाली रहता है। तो इतनी सारी सामग्री आपको इकट्ठा करनी है। आपको सामान्य तौर पर जो भी आपको अच्छा लगे वो विधि से करें आप, सात्विक या तामसिक विधि। उसको लेके आपको वहाँ जाना है। वहाँ आपको सामान्य पूजा पाठ वगैरह सब करना है, पूजा पाठ करना है, कुछ समय ध्यान करना, उस शक्ति का आह्वान करना, मंत्र के द्वारा उसको बुलाना है। फिर उस शक्ति को जब भी वो शक्ति आपके आसपास में आएगी तो आपको महसूस होगा कि हमारे आसपास में कोई घूम रहा है या कोई उधर से निकला है, ऐसे निकला है। वो आपको भेंट स्वरूप वगैरह जो भी देना है वो देना है। मंत्र एक ऐसा मंत्र प्रयोग है, इसमें उसके आह्वान, उसको खींचने का मंत्र भी साथ में लगा हुआ है और उन शक्तियों को जागृत करने का भी मंत्र, बीज मंत्र उसमें साथ में लगा हुआ है। तो एक विशेष मंत्र मैं आपको बता रहा हूँ। तो इस मंत्र से आप अगर dakini sadhna करते हैं तो हंड्रेड प्रकार से, हंड्रेड तौर से आप इस मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं और इस शक्ति को पा सकते हैं। अब आपको लगेगा कि ऐसी साधना करने के लिए गुरु दीक्षा वगैरह, तो इसमें आपको एक बात बता देते हैं, अगर आपने कहीं से गुरु दीक्षा नहीं ले रखी है तो आप इष्ट की शक्ति को अपने जागृत करना है। जैसे इष्ट की शक्ति आप किसकी साधना कर रहे हैं, किसी शक्ति की कामाख्या माँ की साधना कर रहे हैं या कोई और कर रहे हैं, या गायत्री जप कर रहे हैं, या शिव जी का मंत्र है या भैरव जी का मंत्र है, कोई भी आप जैसे साधना कर रहे हैं तो हो सकता है तो आप शिव जी का मंत्र ही करें या माँ कामाख्या का मंत्र करें, ठीक है। आपके पास में कुछ थोड़ा बहुत आपको ऐसा, या आपने गायत्री माँ का मंत्र जप किया है कुछ समय या नहीं किया है, तो आप उसको भी थोड़े दिवस करके उसकी भी शक्ति को आप अपना इष्ट बना सकते हैं। ताकि एक गायत्री माँ की शक्ति को इष्ट बनाने के बाद में कोई भी अनिष्ट शक्तियाँ होती है वो फिर आपका कभी भी कुछ नहीं बिगाड़ेगी। एक बात इसमें यह है कि जब भी माँ गायत्री की आप साधना करते हैं तो आप कुछ समय इनकी साधना करने के बाद में ही किसी दूसरी शक्तियों का आह्वान करें। अगर साथ में इनका आह्वान करेंगे तो वो शक्ति आप तक नहीं पहुंचेगी। कुछ समय पहले गायत्री माँ का आप जप कीजिएगा, फिर कुछ समय के बाद में आप ऐसी शक्तियों को आह्वान कीजिएगा। उस समय माँ गायत्री का फिर आपको जप नहीं करना। आप हमेशा के तौर पर सुबह जैसे रात्रिकालीन में कोई साधना करते हैं तो सुबह के तौर में आप माँ गायत्री की एक माला कर लीजिएगा, फिर रात्रिकालीन में उस शक्ति को बुलाइएगा जिसको आप बुलाना चाहते हैं।
और गुरु दीक्षा के तौर पर आपको बता देते हैं कि माँ गायत्री की जो साधना है, गायत्री मंत्र है, जो प्राचीन काल में गुरु दीक्षा के तौर पर यही दी जाती थी गुरु दीक्षा में। अभी जो दूसरे बताते हैं वो मंत्र सब अपने अपने तरीके के मंत्र बता रहे हैं। उन मंत्रों में और जो प्राचीन गुरु दीक्षा के होती थी उनमें काफ़ी फ़र्क है। प्राचीन समय में गुरु दीक्षा के तौर पर माँ गायत्री का मंत्र ही सभी को दिया जाता था और उनकी ही आराधना की जाती थी, क्योंकि माँ गायत्री मंत्र एक ऐसा है कि वो एक विशेष स्रोत की तरह है। आप इसको स्रोत ही मान लीजिएगा कि उसमें सब प्रकार से वो कामनाएं होती है कि ऐसा करना ऐसा करना, सब कुछ उसमें होता है। अभी वर्तमान में क्या होता है कि अलग-अलग गुरुओं के अलग-अलग स्वयं के मंत्र रचे हुए हैं, वो स्वयं की शक्तियों को उन तक पहुंचाते हैं, स्वयं के कुछ होते हैं वो उनको आगे प्रदान करते हैं, बस एक अलग तरीका हो गया है। लेकिन प्राचीन काल में ऐसा नहीं था, सभी गुरु थे वो माँ गायत्री की साधना ही ज़्यादातर करवाते थे। मंत्र आप सुन लीजिएगा, इस dakini sadhna में आपको क्या प्रयोग करना है। ओम क्लीम भ्रीम प्रचंड डाकिनी क्रीम ब्रीम स्वाहा, ये एक विशेष मंत्र है। इस मंत्र को हमने पहले एक पेड ग्रुप में भी दे रखा है, अगर शायद ये नवंबर 2020 के पेड ग्रुप में दे रखा है या अक्टूबर में ऐसा कुछ दे रखा है। तो आप करना चाहे तो इस मंत्र ये का यही मंत्र है, पेड ग्रुप ज्वाइन करने की उसके लिए ज़रूरत नहीं है। अगर आगे कोई दूसरे विधि वगैरह बताएंगे तो उसमें आपको पेड ग्रुप वगैरह ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर पेड ग्रुप अभी हमारे कुछ चल रहे नहीं है, बंद कर दिए हैं। अभी जो साधना है, जो दीक्षा लेते हैं साधना के तौर पर उनको डायरेक्टली मंत्र और विधि बताई जाती है। अभी कोई हम पेड ग्रुप अगले समय में चलाएंगे तब मैसेज डाल दिया जाएगा। अगर आपको कोई भी साधना करनी है तो आप मैं डायरेक्टली जुड़ के टेलीग्राम पे मैसेज करके भी आप ये मंत्र विधि ले सकते हैं। अभी जो मंत्र बताया है वो मंत्र फिक्स है, इसमें कोई भी काट साट नहीं की हुई है और न ही हमने कोई इसमें गुप्त रखा है। जो था आपको बता दिया है, यही मंत्र है और इसी की साधना आपको करनी है। बस आपको विधि का ध्यान रखना है कि जगह एक तो एकांत होनी चाहिए, बाकी का जो सामग्री है वो आपको लेके जाना है। ये मंत्र है, आप इस मंत्र को बार बार वीडियो रोक के देख के एक बार लिख लीजिएगा, दोबारा सुनिएगा। ओम क्लीम भ्रीम प्रचंड डाकिनी क्रीम ब्रीम स्वाहा, तो ये मंत्र है। इसका मंत्र आप आराम से लिखिएगा, एक कागज़ पर लिख के फिर इसको याद कीजिएगा। इनकी आपको रोज़ाना कम से कम 21 माला आप मिनिमम मान लीजिए, 21 माला कम से कम करनी है, जो 14 से 21 दिन तक करेंगे तो आपके प्रत्यक्षीकरण भी इसमें हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं होता है तो इस साधना को ध्यान योग के जरिए आगे बढ़ाइएगा, 100% प्रत्यक्षीकरण होगा आपको। ये साधना आपको स्वयं के स्तर पर आप कीजिएगा, ज़रूर इसमें सफल होंगे।
बस बाकी इसमें कुछ भी आपको बदलने की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा कुछ से सुनने की ज़रूरत नहीं है। गुरु दीक्षा आपको बता दी कि गुरु दीक्षा के तौर पर आप किसी भी इष्ट शक्ति को सिद्ध कीजिएगा या उनका कुछ समय मंत्र जप कीजिएगा। आप गुरु दीक्षा के तौर पर उस शक्ति से जब भी आह्वान करेंगे वो आपकी रक्षा करेंगे। बिना अगर आपके कोई रक्षा या बिना सुरक्षा के कोई ऐसी शक्तियों का आह्वान करते हो तो आप स्वयं इसके पात्र होंगे। अगर आपके साथ में कोई घटना घटित होती है तो जिसमें हमारी या किसी भी यूट्यूबर की कोई भी गारंटी नहीं है कि आपके साथ में क्या हुआ, क्योंकि एक जो किसी के देखरेख में करते हैं या किसी सुरक्षा के साथ में करते हैं तो एक वो एक सुरक्षा होती है, उसको सुरक्षा के लिहाज से माना जाता है। लेकिन बिना सुरक्षा के अगर किसी भी खतरे की घंटी में हाथ डालते हैं तो फिर वो घंटी दूसरे तरीके से बजती है और उससे नुकसान होता है। तो बस इतना ही है, यही शक्ति है, यही साधना है, आप कीजिएगा। जय श्री महाकाल, जय माता रानी की।